आरा सर्किट हाउस में लोजपा दौरा प्रेस सुवारता का आयोजन किया गया इस दौरान लोजपा के बिहार संगठन मंत्री संजर सिंग ने भोजपुर जिले के संगठन मंत्री उपेंदर सिंग एवं SCST प्रकोष्ट के जिला अध्यक्ष पत्पर मनोज पास्वान को मनोनित किया इस मौके पर संगठन मंत्री ने कहा कि मेरा मुख ओदेश से पूरे बिहार में पाठी का विस्तार करना है इसी को लेकर आज भोजपुर में संगठन मंत्री एवं SCST के अध्यक्ष का मनोनियान किया गया वे अपने स्तर से जिले के सभी परखंडों में अध्यक्ष को का मनोनियान करेंगे इसके बाद प्रखंड अध्यक्ष अपने अपने पंचायत अध्यक्ष का चैन करेंगे इससे जिले में नई उर्जा का संचार होगा पाटी भी काफी मजबूत होगी हमें आसा ही नहीं बलकि पूर्ण विस्वासे के लोजपा के सिद्धानतों के तहट अपने दाईतों का निर्भन करते हुए हमारे दोनों पदादिकारी हमारे दल्व पाटी को भोजपुर जिले में और मजबूत करेंगे पूरे मलसी सहलोजपानेता उलास पांडे ने कहा हमारे राठी अध्यक्ष चिराग पासवान का जो सपना है बिहारी फस्ट उसे जमील पर उतारने के लिए तन मन्द से इस सपने को सकार करेंगे समय पासवान ने सपनार करेंगे कि उनके सफ्पनों को इस कुरुना काल में हमारे मेता की मांग पर प्रधान मंत्री द्वारा चट तक मुफ्थ आनाज दिया गयa मैं राज्य सरकार से अपील करता हो कि अभी हालाज सुधरे नहीं है जिस तरीके से अन्य परदेसों द्वारा 6 महिने तक मुफ्त आनाज देने खोले कर विस्तार किया गया उस पर राजिस हम केंद सरकार के आपस में समन्मय स्थापित कर अपने सर से 6 महिने और आनाज देने पर विस्तार करें आज बहुत बढ़िया थी है आज लोग जा सकती पार्टी के संगठन मंत्री हैं हम और अपने पार्टी का पुड़े बिहार में बिस्तार कर रहा है उसी करम में आज हम लोग आडा जिला भोजपूर जिला के संगठन मंत्री का दाईप हमारे बहुत ही पुराने साथी और बाटी के वफदार सिपाही बाई उपिंदर गुमार सिंग जी को दिया गया है और पूरी निष्ठा जिस परकार से इन्होंने अपने पार्टी में रखा है पहले से भी पूरी निष्ठा के साथ इन्होंने काम किया है उसी परकार से जासा और पूरी निष्ठा के बाद जीला में एक नई उर्जा का संचार होगा और पूरी जिला में अपना जो इनका बिस्तार करने के लिए कोई रणनिती या कोछ नया अपन जिसमें हो जी बिल्कुल हमारे पार्टी का जो दाहित भी इनको दिया गया है उसके हिसाब से इनको भजपूर जीला के जितने भी परखंड है प्रतेक परखंड में इनको परखंड अध्यक्स बनाना है और जो इनको इनको यह परखंड अध्यक्स बनाएंगे उनके द्वारा फिर पंचायद अध्यक्स बनाएगा और जो पंचायद अध्यक्स बनेंगे उनको फिर भूत अध्यक्स बनाना है भोजपूर में एक मुक्या के जो अभी चुनाव जीते चर्पुक्री से अभी हत्या कर दिया गया है निर्मम तरीके से क्या कहेंगे इस पर है कि नौ निर्वाचित मुक्या का हत्या इस परकार से कर दिया गया या भोजपूर जिलाक के लिए ही ने बल्कि पुड़े बिहार के लिए बहुत ही सबनाग बात है और मुझे लगता है कि इस राज में अब जब एक जनपरजनी धी जोती रस्तिय पंचायत के एक मजबूत मुझे लगता है कि अब आज के समय में कोई सुरवचित नहीं है कोई सुरवचित होके अपने घर से नहीं निकल सकता है और जो डर और ये का जो ब्याद पुड़े बिहार में निस्चित मुझे लगता है कि फिर से पुना दुराने जाए जाए जिए खोड़ा सा बावाल उसको अभतर तरीके से बर्नन किया है। उससे हमारे जितने भी सोतंता से नानी है। पार्टी के गुड़गान करिये तो बड़े-बड़े पुरसकार पाइए वलहाले क्या है देखिए हम इसमें नहीं जानते हैं हम इतना जोड़ जानते हैं कि जो गलत है उसके साथ लोग जनसकती पार्टी कभी नहीं रहती है और गलत को गलत कहने वार अगर कोई है तो लोग